Hello friends, welcome to Shashi blogs. आज के वीडियो में हम लोग Bihar Police Driver Interview मौखिक परीक्षा का वीडियो सीरीज पे चर्चा करेंगे। इस वीडियो सीरीज में हम लोग देखेंगे कि इंटरव्यू में कैसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप लोग पुराने वीडियो हमारे नहीं देखे हैं तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, उसमें जाके आप पूरा सारे वीडियो देख सकते हैं। तो आ, आज हम चर्चा करेंगे कि इंटरव्यू में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं वाहन से संबंधित। चलिए हम लोग चर्चा करते हैं क्वेश्चन वाइज क्वेश्चन। सबसे पहले हम लोग, और ये हमारे नोट्स के यूनिट थ्री में है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं अपने वाहन के बारे में जानते हैं। अपने वाहन में हम लोग देखते हैं कि यदि एक चालक के लिए अपने वाहन को अच्छी तरह जानना अत्यंत आवश्यक है। ये तो सही बोल रहा है, क्योंकि एक चालक, अगर आप ड्राइवर बनिएगा तो आपको वाहन के बारे में जानना अत्यंत ही आवश्यक है। उसे वाहन के विभिन्न नियंत्रकों, सुरक्षा प्रणाली, सूचकों, विभिन्न लाइटों और अलार्म आदि के बारे में पूर्ण जानकारी होनी चाहिए। देखिए, जब आप ड्राइवर बनिएगा तो आपको ये सब जैसे नियंत्र नियंत्रकों, सुरक्षा प्रणाली, सूचकों एवं लाइट लाइट अलार्म आदि के बारे में आप लोगों को सही सही जानकारी होनी चाहिए। इसलिए अपने वाहन की उप, उपयोगकर्ता पुस्तिका मतलब यूजर गा, यूजर गाइड को आवश्यक पड़े। मतलब जो ये नोट्स है, इस ये हमारे नोट्स है, इसमें आप लोगों के यही सब जानकारी मिलेगा कि कहाँ पे लाइट है, क्या मतलब हॉर्न कहाँ पे है, ये सारा चीज़ आपको मिलेगा। फिगर में भी देखेंगे हम लोग। और उसके बाद क्या बोला है देखिए, वाहन की लाइट, हॉर्न, ब्रेक, टायर, अन्य नियंत्रकों को नियमित रूप से चेक करें, सुनिश्चित करें वे सही कार्य कर रहे हैं। अगर आप ड्राइवर हैं तो इतना चीज़ रोजाना ड्राइविंग से पहले आप लोगों को चेक कर लेना बहुत ही ज़रूरी है। नहीं तो अगर जब वाहन चलाइएगा ये सब सही नहीं रहेगा तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगा। इसलिए इतना चीज़ आप लोग अगर आप ड्राइवर हैं तो चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट, जैसे ये देखिए, ये वाहन है और वाहन में क्या चीज़ कहाँ पे है ये हमारे नोट्स में है, आप लोग फिगर देख लीजिएगा। जैसे देखिए स्टॉप लाइट यहाँ पे है, है ना, यहाँ पे। उसके बाद देखिए बम्फर, जो बैक बम्फर है यहाँ पे है, लाइसेंस प्लेट भी यहाँ पे है, टर्न इंडिकेटर भी यहाँ पे है। ये सब हम नोट्स में दिए हैं, आप लोग देख लीजिएगा जो कहाँ पे क्या है। सारे गाड़ी का ऐसे ही रहता है। सीट बेल्ट देखिए यहाँ पे है ना सीट बेल्ट। उसके बाद साइलेंसर देखिए यहाँ पे लगा, पीछे की ओर लगा रहा है। साइलेंसर का क्या काम है, जो एग्जॉस्ट बल्ब है वो, वो एग्जॉस्ट धुआं निकालता है साइलेंसर। उसके बाद हैंड ब्रेक देखिए, ये अंदर का पार्ट है, थ्री डी विजुअलाइजेशन कर रहा है। हैंड ब्रेक यहाँ पे है। उसके बाद देखिए फ्रंट ब्रेक, हैंड एक हैंड ब्रेक है जिससे हम ए, जैसे हाथ से ब्रेक लेते हैं, और ये है पैर मतलब फुट ब्रेक पैडल, मतलब पैर से इस ब्रेक को प्रेस करते हैं। उसके बाद देखिए हॉर्न यहाँ पे है। ये सारे चीज़ आप लोग लाइसेंस प्लेट देखिए, बम्पर यहाँ पे देखिए, टर्न इंडिकेटर, ये सब आप लोग देख लीजिएगा। हम फिगर आप लोगों को सेंड कर देंगे, उसमें आप लोग देख लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद अगर आप जाइएगा इंटरव्यू में तो इंटरव्यूअर आपसे पूछेगा एज ए ड्राइवर जे आप मतलब वाहन के ब्रेक से क्या समझते हैं, तो आपका आंसर क्या रहेगा। देखिए आंसर आपका रहेगा, जैसे ही पूछेगा कि वाहन के ब्रेक से आप क्या समझते हैं, तो आप बोलिएगा हर मोटर वाहन में दो स्वतंत्र और कारगर ब्रेक प्रणाली, मतलब दो स्वतंत्र और कारगर ब्रेक प्रणालियों से सुसज्जित होता है। कहने का मतलब दो स्वतंत्र और कारगर ब्रेक प्रणाली क्या क्या है देखते हैं। देखिए हाथ से संचालित पार्किंग ब्रेक, जो हम दिखाए थे फिगर में, हाथ हैंड ब्रेक जो ये है ना, हैंड ब्रेक इस, इसके लिए बोलता है। और दूसरा क्या बोलता है, पैर से संचालित सर्विस ब्रेक। पहला बोलता है क्या है, हाथ से संचालित पार्किंग ब्रेक, और दूसरा बोलता है पैर से संचालित सर्विस ब्रेक। ये दोनों मतलब ब्रेक के लिए एक पैर से जो फिगर में दिखाए थे जो फुट ब्रेक पैडल है और एक हैंड ब्रेक है, समझे, यही दोनों के बारे में बोला है, उसके जो कि फिगर में भी दिखाया गया है। ब्रेकिंग प्रणाली इतनी सक्षम, कहने का मतलब ब्रेकिंग प्रणाली इतनी सक्षम होनी चाहिए जो वाहन को निर्धारित दूरी के भीतर रोक दे, चाहे परिस्थिति कैसी भी हो, परिस्थिति कैसा भी हो। लेकिन मान लीजिए कि यहाँ पे एक आदमी खड़ा है और यहाँ पे वाहन चल रही हो, तो ब्रेक क्यों, ब्रेक का क्या काम है, ब्रेक को वाहन को रोकना है, तो यहाँ तक पहुँचते पहुँचते वाहन रुक जाना चाहिए, समझे। इसलिए मतलब क्या, परिस्थिति कैसे भी हो, आद-, आदमी बचना चाहिए, गाड़ी मतलब यहाँ पहुँचते पहुँचते गाड़ी रुक जाना चाहिए, यही है। तो जब पूछेगा जो ब्रेक से आप क्या समझते हैं तो ये बता दीजिएगा। अगर वही ब्रेक फेल क्यों होता है तो वो हमारे प्लेलिस्ट में वीडियो डाला हुआ है, वो आप लोग देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए क्लच व एक्सेलेटर। जैसे देखिए ये क्या है, ये क्लच है, ये ब्रेक है और एक्सेलेटर, ये तीन चीज़ ड्राइवर को जान लेना क्या है। देखिए सब ए, क्या है, पहले एक्सेलेटर, उसके बाद ब्रेक, उसके बाद क्लच। तो देखते हैं क्लच, ए, क्लच और एक्सेलेटर का क्या क्या काम है, समझे, देखते हैं।
देखिए क्लच व एक्सीलेटर, क्लच का प्रयोग गियर बदलने या गाड़ी रोकने के दौरान इंजन को ट्रांसमिट से अलग करने के लिए किया जाता है। यानी क्लच का क्या काम है, मान लीजिए ये इंजन पिस्टन सिलेंडर है, इंजन यहाँ क्रैंक शाफ्ट लगा है, ये रोटेट हो रहा है, यहाँ पे मान लीजिए ये शाफ्ट लगा हुआ है, ये एक मिनट शाफ्ट सही से बना लेते हैं, ये क्रैंक शाफ्ट है, रोटेट हो रहा है थ्री सिक्सटी, ये शाफ्ट लगा हुआ है और ये शाफ्ट में मान लीजिए ये क्या होगा, गियर बॉक्स रहेगा यहाँ पे, यहाँ पे गियर बॉक्स रहेगा तो गियर चेंज करने के लिए ये रोटेट करता रहेगा तो हम नहीं ना गियर चेंज कर सकते हैं, तो इसके बीच में एक क्लच लगाया जाता है, जो कि क्लच है जो इंजन जो ये, ये तो हमेशा ये नहीं ना जे गाड़ी चलता रहे तो उसे बंद कर दो इंजन के, उसके बाद गियर चेंज करो, तो इसके लिए एक जुगाड़ लाया गया जिसे क्लच बोलते हैं। तो क्लच यहाँ पे लगा रहेगा तो ये इंजन का जो मेन पावर रहेगा ना और जो गियर बॉक्स से जो कनेक्ट रहेगा उसको डिसएंगेज कर देगा, मतलब अलग करेगा, जिससे यहाँ पे जो गियर बॉक्स है इस गियर पैडल भी रहता है, इस, इससे हम गियर चेंज आसानी से कर सकते हैं। समझ गए ना क्लच का क्या काम है। चलिए क्लच पे भी हम एक क्वेश्चन है उस पर हम आगे डिटेल में चर्चा करेंगे। बस इतना समझ, जैसे ही क्लच पूछ दे जो क्लच का क्या काम है तो आप बोल लीजिए क्लच का प्रयोग गियर बदलने या गाड़ी रोकने के दौरान इंजन ट्रांसमिट, इंजन ट्रांसमिशन से अलग करने के लिए किया जाता है, ताकि जब, जब चालक चाहे इंजन, इंजन की पावर पहिए, पहियों तक न पहुंचे। मतलब बोलना चाह रहा है, देखिए क्या बोल रहे हैं, ट्रांसमिशन से अलग करने के लिए किया जाता है ताकि चालक चाहे इंजन की पावर, चालक चाहे इंजन की पावर पही, पहियों तक ना पहुंचे। मतलब क्या है, गियर अगर आप गियर बॉक्स में गियर चेंज कीजिएगा और ये शाफ्ट है तो यहाँ पे क्लच है तो ये क्या करेगा, इधर का पार्ट ही रोटेट करेगा। जैसे ही क्लच आप लोग इसे प्रेस कीजिएगा और ये जो पार्ट है, ये जो ये, ये वाला पार्ट है ये रुक जाएगा, समझे। तो यही बोल रहा है जब चाहे चालक उसे डिसएंगेज और एंगेज कर सकता है। जैसे एक्सेलेटर जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, गाड़ी के गति बढ़ाने या घटाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो एक्सीलेटर, आप पूछेगा एक्सीलेटर क्यों लगाया जाता है, तो आप लोग बता दीजिएगा क्या, गति बढ़ाने या घटाने के लिए प्रयोग किया जाता है। एक्सीलेटर पर भी जो क्वेश्चन आएगा ना, हमारे ये सारे पीडीएफ में है, आप लोग पीडीएफ ले लीजिए और उससे तैयारी कीजिए, समझे। वो सारा चीज़ आपको एकदम सरल भाषा में ऐसे ही दिया गया है, जैसे ये जो दिख रहा है ऐसे ही दिया गया है, समझे। तो ए, क्या क्लच का क्या काम है, जो मेन पावर रहता है और गियर बॉक्स जो दोनों के बीच में डिसएंगेज करता है, समझे। जो मे, मेन पावर रहता है और और गियर के जैसे ये मेन पावर है और इंजन का, और यहाँ पे गियर बॉक्स है, तो इसके बीच में क्लच लगा जाता रहा जा लगा रहता है, जो पावर जो इधर का इंजन रोटेट ही करता रहता है, लेकिन क्लच प्रेस करने पर इधर का इधर वाला पार्ट रोटेट करता है, इधर वाला पार्ट रोटेट नहीं करता है, जिससे हम लोग गियर चेंज कर देते हैं। और एक्सीलरेटर का क्या काम है, गति गति को बढ़ाने या घटाने के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, अगर आप अब तो बहुत कम दिन बचा है, अगर आप सही से तैयारी करना चाहते हैं Bihar Police Driver Interview का, 40 में मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर आप लाना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके हमसे पीडीएफ ले सकते हैं, समझे। व्हाट्सअप के थ्रू आपको हम पीडीएफ सेंड कर देंगे, जिससे कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर कर पाए, समझे। और जिससे कि मेरिट में इंटरव्यू बहुत ही मायने रखता है, कोई भी मतलब ये Bihar Police Driver Interview, समझे, क्योंकि 40 नंबर का आपका ड्राइविंग है तो 40 नंबर का इंटरव्यू है। ड्राइविंग आप सही से कर लेते हैं और अगर इंटरव्यू में सही नहीं कर पाते हैं तो आपका मेरिट नहीं बनेगा। इसलिए आप लोग पीडीएफ लेके आसान सरल पीडीएफ है, कोई देख ही रहे हैं, यही सब पीडीएफ में है, तो तैयारी करें। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो आप लोग ज्वाइन हो जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद।